Alright, next question. Question says the acceleration of a particle as seen from two frames S1 and S2 have equal magnitude 4 meter per second square. अब इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हमें चार ऑप्शन में से आ, सही ऑप्शन चूज करना है ना। बहुत अच्छा सवाल है, कॉन्सेप्चुअली बहुत क्लैरिटी देगा ये आपको। अक्सर इस सवाल में अच्छे स्टूडेंट्स के साथ क्लास में दंगे होते हैं और बहुत अच्छा डिस्कशन होता है, तो मैं चाहूँगा आप इस सवाल पे ध्यान दें, ठीक है। तो पहला option says frame must be at rest with respect to each other. Now अगर इस कंडीशन को हम इवेलुएट करें, uh, इसको करने का बेटर तरीका ये है कि अगर हम इसमें वैल्यूज वेक्टर फॉर्म में डाल लें तो काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाती है चीज़ें। सो, पहला ऑप्शन है अपना, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका ब्लॉक है और ये ब्लॉक मान लीजिए इधर जा रहा है फोर आई कैप, इसका एक्सेलरेशन है metre per second square. Now एक फ्रेम आपका ऐसे है, यहाँ पे आपका एक फ्रेम S1 बना लेते हैं, ये आपका दूसरा फ्रेम है, इसको S2 कह देते हैं। ऑलराइट, सो ये मान लीजिए दोनों रेस्ट में है, इनका एक्सेलरेशन ज़ीरो है, इनका इस वाले का भी एक्सेलरेशन ज़ीरो है और इनफैक्ट वेलोसिटी भी ज़ीरो है, तो इसको रेस्ट लिख लेते हैं। ऑलराइट, सो ये केस जो है, so this is one of the possibility, frame must be at rest with respect to each other, so this is one of the possibility. यहाँ जो वर्ड इस्तेमाल हुए मस्ट बी, वो आपका स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, उस वजह से मे भी होता तो स्टेटमेंट सही होता, पर ये स्टेटमेंट आपका सही नहीं है बिकॉज यहाँ पे मस्ट वर्ड यूज किया है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट पे चलते हैं। uh, अगेन ये क्यों सही नहीं है, अब अगले तीन स्टेटमेंट उसी बारे में। Uh, दूसरा स्टेटमेंट है, it says frames may be moving with respect to each other but neither should be accelerated with respect to each other. Now इस स्टेटमेंट को अगर हम गौर से देखें तो इस स्टेटमेंट में ये कह रहे हैं कि ये जो ब्लॉक है आपका, इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन है इधर मान लो फोर आई कैप, और ये ब्लॉक है आपका, इसको हमने S1 कहा है, ये दूसरा ब्लॉक है, इसको आपने S2 कहा है। अब हम ये कह रहे हैं कि दोनों फ्रेम may be moving with respect to each other but neither should be accelerated with respect to each other. तो ये वाला केस पॉसिबल है कि ये आपका एक्सेलरेशन इसका ज़ीरो है और इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो, और ये आपका एक्सेलरेशन ज़ीरो है और वेलोसिटी इसकी कांस्टेंट हो। नाउ ये one of the possible case है, बट ये आपकी नेसेसरी या मस्ट कंडीशन नहीं है। ये भी पॉसिबल है कि इसका दोनों का कॉम्बिनेशन जो है, लेट्स से इसका एक्सेलरेशन है let's say three i cap, right, या चलो फोर आई कैप ही रख लेते हैं, चलो थ्री आई कैप, ऑलराइट। मान लो इसका एक्सेलरेशन है थ्री आई कैप। इस वाले केस में ये जो एक्सेलरेशन है ये अगर है आपका माइनस आई कैप, यानी कि ये पार्टिकल इधर जा रहा है, ये वाला आपका इस तरफ जा रहा है, तो इन दोनों के बीच का एक्सेलरेशन हो गया आपका फोर का डिफरेंस आ गया। और मान लीजिए ये वाला एक्सेलरेशन है आपका प्लस आई कैप, तो इन दोनों के बीच इसको एक काम करते हैं, प्लस आई कैप से नहीं होएगा, इन दोनों के बीच का एक्सेलरेशन है सेवन आई कैप। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस आ गया आपका फोर, तो ये वाला ये वाला आपका फ्रेम और ये वाला फ्रेम दोनों में अब एक्सेलरेटेड हैं, तो उस वजह से आपका स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। Alright, now let's look at statement number three. Statement C says acceleration of S two with respect to S one may either be zero और एट। ये स्टेटमेंट हमने यहाँ पे अभी uh, वो डिबंक कर लिया कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उनके बीच का ज़ीरो या एट ही उनके बीच का डिफरेंस हो, ठीक है, कि ये भी रेस्ट पे ये भी रेस्ट पे या ये दोनों कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहे हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। उसको समझते हैं यहाँ पे। चौथा स्टेटमेंट उसी बारे में, it says acceleration of S one with respect to S two may be anything between zero and eight. Now this would be the right answer, ठीक है, तो सी आपका रॉन्ग स्टेटमेंट है, D would be the right answer. कैसे सम, आएगा समझते हैं कि ये आपका पार्टिकल है, मान लीजिए ये ए एक्सेलरेशन से जा रहा है, ये आपका है S1, इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपका फोर आई कैप है, लेट्स से इधर मूव कर रहा है ये, इन दोनों के बीच का डिफरेंस फोर आई कैप है। दूसरा मान लो आपका वेक्टर है S2, इसका जो एक्सेलरेशन है वो इस डायरेक्शन में है। नाउ अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस भी जो आएगा वो आपका फोर आई कैप हो या फोर जे कैप या उसका मैग्नीट्यूड फोर हो सकता है। अब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो इसके और इसके बीच का जो एक्सेलरेशन का जो आप डिफरेंस लेंगे delta A, that will be equal to A one minus A two, इस वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे। नाउ इसकी वैल्यू अगर आप दो वेक्टर को ऐड करते हैं या दो वेक्टर को सब्ट्रैक्ट करते हैं, उसकी वैल्यू आपकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू, चलो इसको एग्जांपल ही कर लेते हैं। तो अगर मैं आपसे जैसे पूछूं फोर प्लस फोर या फोर माइनस फोर पूछूं मैं आपसे, लेट्स से फोर प्लस फोर, तो अगर मैं आपसे सवाल पूछूं बेटा ये बताओ फोर प्लस फोर क्या होएगा, अगर आपका आंसर अब भी यह है कि सर ऑब्वियसली एट होएगा, ये क्या सवाल पूछ रहे हो, तो आपने वेक्टर फिर ढंग से नहीं सीखे हैं, ठीक है। इसको ऐसे समझना, फोर प्लस फोर जो है उसकी वैल्यू जीरो भी हो सकती है, एट भी हो सकती है और एनीथिंग इन बिटवीन हो सकता है। फोर प्लस फोर की वैल्यू बिकॉज अब ये वेक्टर फॉर्म है तो फोर प्लस फोर आपका जीरो भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, सिक्स भी हो सकता है, एट भी हो सकता है, डिपेंड करेगा उनके बीच में एंगल क्या है। सो, इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपका फोर हो सकता है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस फोर हो सकता है, लेकिन इन दोनों के बीच का जब डिफरेंस है वो अगेन डिपेंड करेगा आपका वेक्टर फॉर्म क्या है। सिमिलरली आपका फोर माइनस फोर जो है, ये दो वेक्टर फॉर्म, ये जीरो से एट कोई भी वैल्यू रख सकते हैं, एंड हेंस आपका option number D would be the right answer, which says acceleration of S two with respect to S one may be anything between zero and eight. तो S one S two के बीच में आपकी जीरो और एट के बीच की कोई भी वैल्यू हो सकती है। राइट, आई होप इससे आपके कॉन्सेप्ट और क्लियर हुए होंगे and I wish you all the best.